जैसा कि आपको पता है कि aadhar card की वेबसाइट जो अपडेट कर दिया गया है और अपडेट जो हुआ है, अब जो aadhar card आप डाउनलोड करेंगे या स्टेटस चेक करेंगे वह न्यू तरीके से होने वाला है। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं कि न्यू जो अपडेट हुआ है वो न्यू तरीके से किस तरह अपना aadhar card का स्टेटस चेक कर सकते हैं, किस तरह अपना aadhar card download कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हमने आपको बताने की पूरी कोशिश की है कि वेबसाइट जो you I D A I का अपडेट हुआ है उस अपडेट के बाद अपना aadhar card कैसे चेक कर पाएंगे। तो न्यू वेबसाइट से New Update के साथ किस तरह अपना aadhar card download कर सकते हैं, aadhar card का स्टेटस डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि वेबसाइट अपडेट होने के बाद बहुत लोगों को पता नहीं चला कैसे डाउनलोड करना है और कर रहे हैं तो डाउनलोड हो नहीं रहा है, तो वो क्या इसका सोल्यूशन है हम आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा और वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट जरूर कीजिएगा और कोई क्वेश्चन हो तो उसके लिए भी कमेंट जरूर कीजिएगा। aadhar card download करने के लिए या उसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको आना होगा U I D A I dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसका लिंक मैंने आपकी सुविधा के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया। जैसे वेबसाइट के नीचे में यहाँ पे आपको मिलेगा गेट आधार, तो इसके नीचे बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ पे आपको आधार डाउनलोड का भी ऑप्शन मिलता है। तो आपको क्या करना है, आधार डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। आधार डाउनलोड पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, तो यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप ओके बटन पे क्लिक करेंगे न्यू टैब में एक न्यू वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी जो my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in की वेबसाइट है। आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे भी आ सकते हैं, मैं डायरेक्ट इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, तो डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करके आप my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in की वेबसाइट पे आ सकते हैं। और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके यहाँ बहुत सारी सुविधा मिलेंगी, जैसे Aadhaar download, order P V C card, order P V C card का स्टेटस चेक करते हैं। यहाँ पे आप कोई इनरोलमेंट कराए अपडेट कराए उसकी स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आधार लोकेशन की लोकेशन देख सकते हैं आधार सेंटर की, और यहाँ पे बुक कर सकते हैं अपॉइंटमेंट। यहाँ पे अपना ई I E I D या you I D number जो है वो फॉरवर्ड कर सकते हैं और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए, जैसे कि अगर कोई आप कस्टमर आपके पास आता है कि यह रसीद है मेरा aadhar card की, इसको हमको चेक कर दीजिए आपका aadhar card बना या नहीं बना। उसके लिए आपको इसी वेबसाइट पर आना, इस वेबसाइट पे जैसे आप आएंगे यहाँ पे कुछ तरह से इंटरफेस, यहाँ पे check enrolment and update status पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो आपको कस्टमर होंगे जो आपको रसीद देंगे कि ये रसीद लीजिए मेरा, आप aadhar card download मतलब aadhar card चेक कीजिए मेरा बना या नहीं बना। तो आप यहीं पे आएंगे और यहाँ पे मैं फिर से बैक आता हूँ और यहाँ पे आएंगे, इस पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह से इंटरफेस आपको दिखने को। अब यहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर देना होगा, जो भी इनरोलमेंट नंबर होगा वो यहाँ पे आपको डालना होगा। देखिए मैं इनरोलमेंट देना नंबर दे रहा हूँ और नंबर के साथ कोई भी फ्लैश हम यूज नहीं कर, कोई भी लाइन जो है हम यूज नहीं कर रहे हैं, जो कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर, इनरोलमेंट नंबर दे दिए जो कि चौदह अक्षरों का हो तो वो इनरोलमेंट नंबर दे चुके, लेकिन फिर भी बताइए इनवैलिड है। इसके लिए क्या हो, इसके लिए हमको डेट समय देना होगा। तो डेट समय देने के लिए यहाँ पे बताया गया पहले आपको ईयर देना होगा, यानी कि पहले दो हज़ार इक्कीस चला है दो हज़ार इक्कीस देंगे। उसके बाद कह रहा है कि मंथ देना होगा, उसके बाद मंथ यानी कि किस साल किस डेट को इनरोलमेंट कराया, तो दो हज़ार इक्कीस में बारहवां मंथ यानी कि दिसंबर में इनरोलमेंट कराया। उसके बाद यहाँ पे डे पूछा किस दिन क्या है, तो वो डेट आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने पहले इनरोलमेंट नंबर दिया, उसके बाद किस डेट को इनरोलमेंट कराया उसका पहले साल देंगे, तब मंथ देंगे, तब डे देंगे। ये दे चुके हैं इसके हिसाब से। अब क्या रहा है यहाँ पे टाइमिंग देनी, यानी कि पहले हॉर्स, पहले घंटा, तब मिनट, तब सेकंड। तो यहाँ पे आपको कितने बजे हुआ था, तो ग्यारह बजे हुआ, तो इक्यावन मिनट में पैंतालीस सेकंड में ये देंगे। पहले इनरोलमेंट नंबर देंगे, उसके बाद साल देंगे, उसके बाद मंथ देंगे, उसके बाद डे देंगे। उसके बाद आपको देना है समय। समय में पहले जैसे लिखा रहता है वैसे ही देना, समय में उल्टा फेर नहीं करना है। समय में पहले घंटा, तब मिनट, तब सेकंड देना है। उसके बाद देख सकते हैं हमारा जो इनरोलमेंट है ये सही बता दिया गया है, ये आप गलत नहीं बता रहा है। अब ये कैप्चर, इस कैप्चर को यहाँ पे हम एंटर करेंगे, जो भी दिखा रहा है। आपके केस में ये कैप्चर अलग होगा, मेरे केस में जो कैप्चर वो कैप्चर आपके केस में नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे हमने कैप्चर डाल दी। कैप्चर डालने के बाद यहाँ पे सबमिट बटन, इस सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट बटन क्लिक करेंगे यहाँ पे तीनों स्टेप इनका कंप्लीट हो चुका है, जो कि देख पा रहे कंप्लीट। और कह रहा है यहाँ पे your Aadhaar has been generated, यानी कि इसका aadhar card जो है वो जनरेटेड हो गया, यानी कि बन गया है। अगर सुधार भी किए होंगे तो इसी तरह आप स्टेटस चेक कर सकते हैं, अगर न्यू भी बनाए होंगे तो इस तरह आप स्टेटस चेक करते कर सकते हैं। अगर रिजेक्ट होता है किसी का तो यहाँ पे आपको बता दिया जाता है कि आपका aadhar card रिजेक्ट हो गया, क्या कारण से रिजेक्ट हुआ वो भी आपको यहाँ पे बता दिया जाता है। तो अब फिर से हम बैक आएंगे इस वेबसाइट से। यहाँ से हमने क्या किया, इनरोलमेंट का स्टेटस चेक कर चुका। अब मुझे क्या करना है, डाउनलोड करना है aadhar card. उसके लिए यहाँ पे आपको आधार डाउनलोड वाले बटन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आप आधार नंबर से डाउनलोड करना चाहते हैं अपना aadhar card, या इनरोलमेंट नंबर से, या we I D से, यानी कि वर्चुअल I D से आप aadhar card download करना चाहते हैं। मैं जो इनरोलमेंट I D से aadhar card download करना चाहता हूँ उसके लिए यहाँ पे इनरोलमेंट को सिलेक्ट करेंगे। अब फिर उसी तरह हमें चौदह अक्षर का जो है इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे देना होगा। तो हमने यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर एंटर कर चुका। यहाँ पे देखिए इनरोलमेंट नंबर एंटर करने के बाद अब फिर से जैसा कि मैंने आपको बताया कि समय डेट देना है। डेट में पहले क्या देना है, पहले साल देना है, उसके बाद मंथ देना, उसके बाद डे देना है। यानी कि पहले इनरोलमेंट नंबर, तब साल, तब महीना, तब दिन। उसके बाद आपको समय देना, समय में पहले घंटा देना है, उसके बाद मिनट देना है, उसके बाद सेकेंड देना है। इस तरह आपको इनरोलमेंट नंबर वाले कॉलम को फिलअप करना है। कोई भी लाइन वगैरह, डॉट वगैरह, फ्लैश वगैरह आपको नहीं यूज करना है। उसके बाद इस कैप्चर वाले बॉक्स में कैप्चर एंटर करेंगे। देखिए कैप्चर एंटर कर चुके हैं। उसके बाद सेंड ओ टी पी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए O T P successfully dispatch, O T P भेज दिया गया रजिस्टर मोबाइल पे। यहाँ पे ओ टी पी हम एंटर करेंगे। ओ टी पी भी हमें रिसीव हो चुका है, जो कि आप तो देख सकते हैं ओ टी पी हमें रिसीव हो चुका। हम उस ओ टी पी को यहाँ फिलअप करेंगे। ओ टी पी फिलअप करने के बाद वेरीफाई एंड डाउनलोड button पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं aadhar card की जो लोडिंग हो रही है, यानी कि डाउनलोड प्रक्रिया में हमारा aadhar card है। तो आप देखेंगे यहाँ पे अभी देखा आपने कि हमारा aadhar card download हो चुका है। यहाँ पे इस aadhar card, ये हमारा aadhar card की पी डी एफ, इसे हम डाउनलोड कर चुके हैं। और यहाँ तो गो टू डैशबोर्ड पे क्लिक करके आप डैशबोर्ड पे जा सकते हो। चलिए यहाँ पे मेरा aadhar card जो पी डी एफ में डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ तो गो टू डैशबोर्ड पे हम क्लिक करेंगे। अब गो टू डैशबोर्ड पे जाके यहाँ पे लॉगिन करना होगा मुझे, मतलब अपनी aadhar card को मैनेज करने के लिए, यानी कोई भी डिटेल मैनेज करने के लिए, अपडेट करने के लिए, फिर से डाउनलोड करने के लिए अब मुझे यहाँ से लॉगिन करना होगा। लेकिन हमने क्या जाना अभी, अभी हमने जाना अभी हमने जाना New Update के साथ, न्यू वेबसाइट के साथ कोई भी एप्लीकेशन इनरोलमेंट का स्टेटस किस तरह चेक कर पाएंगे और किस तरह डाउनलोड कर पाएंगे, ये दोनों हमने जाना। आपको लाइव मैंने स्टेटस चेक करके दिखाया और डाउनलोड करके भी दिखाया। इसी तरह आप वेबसाइट अपडेट होने के बाद अपने aadhar card को डाउनलोड कर सकते हैं और इनरोलमेंट की अपडेट भी आप यहां से चेक कर सकते हैं। मैं डायरेक्ट आपकी सुविधा के लिए इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, ताकि हम न्यू वेबसाइट से न्यू तरीके से अपना aadhar card download कर पाएंगे। उम्मीद करेंगे आज के इस वीडियो में आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा।